हलो फ्रेंज सुचताई लहावादी कीजन में आप सभी का स्वागत है आज हम आपके लिए लेके आए हैं मिक्सवेज सब्ची जो कि ठंड में सारी सब्चियां आसानी से मिल जाती है मार्केट में यह देखिए हम सारी सब्चियां ले लिए हैं मटर हम पहले से छील के रख ल लिए हैं अब इसको हम काटना स्टार्ट करेंगे तो इस तरीके से हम सब्चियों को काट रहे हैं देखिए बड़ी बड़ी पीस में कि यह बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा हिल्वाई स्टाइल में आप इसको चाहे जब बना के खा सकती है कि देखिए इस तरीके से हमारी सब्जियां काटके रेड़ी हो रही हैं यह मुटर हमने पहले से छील के रख लिया था तो हम सारी सब्चियों गणकरें unified हम बनाना इस्टाट करेंगे गरम हो रहा इसे में सरसो का सीड डाल दूर नियुक्त Łवकि करेंगे ऐस तरीके से में बडाबर से इसके तशी तरीके से पैर Queensland दूर दे रहें different कि देखिए हमारी सबजी या अलूगों भी में इस तरीके से जो हमस्टी से यह अब जो बची है सब्जी यह को साथ हम यह dáb इसके हम शारी सब्जाने कर ले रहे हैं तरह इसमें हम मटर भी दाल दे रहे हैं इसे के साथ मटर भी प्राई हो जाए तर इस तरीके से देखी हमारी सब्जाने को रही है हम इनकाल के रख ले रहे हैं एक साथ है देखिए अब हम इसको बनाना इस्टाट करेंगे तो इधर कडाही रग दिये हैं गरम हो रहा है सरसो का तेल डाल रहे हैं थोड़ा सा सब्जी हमारी पहले से फ्राई हैं तो तेल हम कमी वीच करेंगे अब इसमें आधा चमच हम डाले करेंगे राई राई हम चटकने देते हैं अब हम इसमें करेंगे आधा चमच जीरा जीरा हमारा ब्राउन हो रहा है अब हम इसमें डालेंगे मीडियम साइज का प्याज बारिक कटा हुआ है हरी मेर्च हम लेते हैं बारिक टीवी दो अच्छी तरीके से ब्राउन हो गया इसमें हम सारी सब्सक्राइब कर दे दे रहे हैं तो सब्जिया तो हमारी पहले से पख गई थी आधा अब इसमें और अच्छी तरीके से पख जाएंगी बहुत ही जल्द बनेगा इसको हम बराबर चला दे रहें इस तरीके से कि इसमें हम टमाटा एक ले लिये हैं काट के डाल रहे हैं इस तरीके से खेए 땡ि में लमदिदी पीस में चाला के ढग दे रहे हैं कि यह यह रिखिए हमारी समझ्छेश्य इस तरीके से हुई है इसको हम बराबर चला देंगे तेल में पक गई है इस तरीके से विसमें हम मसाला एट करेंगे आधा चमच हम ले रहे हैं धनिया पौड़ा अधा चमच हल्दी पौड़ा हल्का सा हम डालेंगे दरबरी कुटी ही लाल मिश्च स्वाद अनुसान नमाक अब हम इसने आट करेंगे एक चमच लेसुन अधरक दरबरा कुटा हुआ दिखिए इसको हम अच्छी तरीके से चला दे रहे हैं चला के ढग दे रहे हैं सब्जी अगय समलो कर दे हैं ताकि सब्जी हमारी अराम से पक जाएं अब हम इसको खूल के देख लिए रहे हैं सब्जी हमारी पकी ही कि नहीं इसमें हम थोड़ा से एट कर रहे हैं गरम मसाला और सब्जीयों को और इसी तरीके से हम चला दे रहे हैं इसको हम देखिए इस तरीके से चला के ढग दे रहे हैं थोड़ी देर यह और पक जा इच्छी तरीके से है देखिए सब्जी हमारी बन की रेडी हो गई है अब उपर से हम लगा दे रहे हैं हरी धनिया अब इस तरीके से प्लेट में रख रहे हैं सारी सब्जी यह यह कितनी सुंदर देखने में लग रही है हमारा तरीका अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा सभी भाई बहिनों को नमस्कार और धन्यवाद